है UNESCAP। इसकी फुल फॉर्म है United Nation Economic and Social Commissionfor Asia and Pacific. Important है। और इवन मैं आपको बताऊं, जो हमारा यूपीएससी का सिलेबस है उसमें जीएस पेपर नंबर टू का सिलेबस ओपन करो, ओपन करके बिल्कुल लास्ट वाले पॉइंट पर जाओगे, ये आपको लिखा हुआ मिलेगा नेशनल एंड इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस। तो ऐसे संगठन को पढ़ के जाना है क्योंकि आपके सिलेबस का हिस्सा है। ऐसे में कई सारे संगठन आ सकते हैं। तो ये जो न्यूज़ में बना हुआ है फटाफट इसको डिस्कस करेंगे। फुल फॉर्म मैं अभी आपको बता चुका हूँ। अब ये बता देता हूँ कि आखिरकार ये चर्चाओं में क्यों है, फिर आपको एग्जाम के लिए कुछ इंपॉर्टेंट डेटा बताऊंगा। चर्चाओं में इसलिए क्योंकि दोस्तों अभी इसी UNESCAP की साइट से एक रिपोर्ट आती है। उस रिपोर्ट में ये बताते हैं कि जो दुनिया भर की कंट्रीज ने 2030 तक 17 अलग अलग सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को अचीव करने के लिए जो प्रॉमिस किया हुआ है, जो अपना टारगेट सेट किया हुआ है, वो टारगेट अचीव हो ही नहीं पाएगा क्योंकि हम बहुत पीछे चल रहे हैं। और उस जिस ग्रोथ पर चल रहे हैं, जिस तेजी से हम इन डेवलपमेंट गोल्स को अचीव करने की तरफ आगे बढ़ रहे हैं, ऐसे तो भैया हमें दो हज़ार बासठ लग जाएगा तब भी अचीव नहीं हो पाएंगे। तो ये गोल को अचीव करने के लिए गति हमें बढ़ानी होगी। यह रिपोर्ट अभी UNESCAP की साइट से आई है। Now finally अब ये बॉडी हमारे लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से। क्या है ये बॉडी? तो दोस्तों यहाँ पर कह सकते हो एक इंटर गवर्नमेंटल प्लेटफॉर्म है। कई सारे देश इस पर्टिकुलर ग्रुप का हिस्सा हैं जिनकी सरकारें आपस में मिलकर वर्क कर रही होती हैं। इस ग्रुप को बनाया गया था 1947 में जब हमारा देश आज़ाद हुआ, तो ऐसे यहाँ पर थोड़ा ध्यान रख लेना। बाकी मैंडेट की बात करेंगे, इसके कुछ काम की बात करेंगे। तो ये जो बॉडी है इसका मेन काम है जो हमारा एशिया और पैसिफिक वाला रीजन है स्पेशली, उनमें इकोनॉमिक और सोशल डेवलपमेंट को ज़्यादा से ज़्यादा प्रमोट करना। इस कमीशन के अंदर में मेन मकसद है जो भाई इसके 53 मेंबर्स है, ध्यान रखना इसमें कितने मेंबर्स हैं, तिरपन इसके मेंबर्स हैं, उनके बीच में आपसी संबंध, कोऑपरेशन को इम्प्रूव करना, ठीक है। बाकी इसके नाइन एसोसिएट मेंबर्स भी हैं। बाकी ध्यान रखना दोस्तों, ये जो यूनाइटेड नेशन वाली बॉडी है हमारी, यूनाइटेड नेशन की ही एक इंपॉर्टेंट कमीशन है ये UNESCAP। Clear. इसका हेडक्वार्टर कहां पर है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, थाईलैंड के अंदर बैंकॉक में इसका हेडक्वार्टर प्रेजेंट है। बाकी अभी हम बात कर रहे थे यहाँ इसने सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल को रिपोर्ट लेकर रिपोर्ट प्रस्तुत की है, तो ये गोल क्या है? तो दोस्तों ये टोटल सत्रह गोल हैं जिसको दुनिया भर की कंट्रीज ने अडॉप्ट किया 2015 में। इन गोल्स में क्या क्या चीज़ें हैं कि भाई गरीबी को दूर करना, भुखमरी को दूर करना, अच्छी हेल्थ प्रमोट करना, क्वालिटी एजुकेशन प्रमोट करना, जेंडर इक्वालिटी लेकर आना, साफ पानी प्रोवाइड करवाना, ऐसे टोटल सत्रह गोल हैं। इनको 2030 तक अचीव करना था। बट अभी UNESCAP की जो रिपोर्ट है ये बोलती है भाई जिस स्पीड से आप चल रहे हो ये गोल बहुत दूर है, आपको दो हज़ार बासठ लग जाएगा तब भी आप इन गोल्स को अचीव नहीं कर पाओगे। तो उसी को लेकर ये पूरा का पूरा डेटा आज के समय पर न्यूज़ में बना हुआ है।